नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand कैबिनेट की बैठक में 33 प्रस्तावों पर लगी मुहर। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन की अध्यक्षता में Jharkhand मंत्रिपरिषद की बैठक प्रोजेक्ट भवन में संपन्न हुई। बैठक में 33 प्रस्ताव पर मुहर लगी है। Jharkhand कैबिनेट की बैठक बुधवार को तीन माह बाद Cm champai Soren की अध्यक्षता में हुई है। प्रोजेक्ट भवन में हुई बैठक में कुल 33 एजेंडों पर मुहर लगी। बता दें, बैठक में लुगुबुरु पहाड़ पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट पर रोक लगाने की अनुशंसा की गई। वहीं Jharkhand मोटर वाहन अधिनियम में टैक्स डिफॉल्टर वाहनों की अर्थदंड की राशि देने वाले रेगुलेट को किया जाएगा। वहीं कैबिनेट की बैठक में योजना विकास विभाग Jharkhand अंतर्गत Jharkhand सांख्यिकी नियमावली 2011 में संशोधन, वित्त विभाग अंतर्गत नवगठित तीन निदेशालय पेंशन एवं लेखा निदेशालय, वित्त निदेशालय एवं अंकेक्षण निदेशालय के अध्यक्ष को विभाग अध्यक्ष घोषित करने के संबंध में, वहीं जाति सर्वेक्षण कौन से विभाग के द्वारा किया जाएगा, कार्मिक विभाग के द्वारा किया जाएगा, इसकी स्वीकृति हुई है। वहीं राज्य के विधायकों, सचेतकों, अधिकारियों के वेतन व भत्ते में बढ़ोतरी कर दी गई है। कैबिनेट में कुल 33 प्रस्ताव पर स्वीकृति दी गई है। Jharkhand में बयालीस ट्रेनें रद्द, यात्रियों की बढ़ी परेशानी। दक्षिण पूर्व रेलवे ने 20 से 30 जून तक 42 ट्रेनों को रद्द किया है। रेलवे में मई और जून महीने में करीब 130 ट्रेनों को रद्द किया है। ट्रेनों को रद्द करने का आदेश मई से लेकर जून माह तक अलग अलग जारी किया गया। ट्रेनों के रद्द होने के बाद पूरी परिचालन व्यवस्था चरमरा गई है। बता दें, जमशेदपुर के टाटा नगर स्टेशन से होकर प्रतिदिन औसतन चौवन ट्रेनें गुजरती है। इनमें से करीब उन्नीस हजार यात्री सफर करते हैं। इनमें बारह हजार अनारक्षित श्रेणी के तथा सात हजार आरक्षित श्रेणी के होते हैं। यात्रियों के टिकट से लेकर रेलवे को प्रतिदिन 22 से 25 लाख रुपए तक की आमदनी होती है। एक माह में सिर्फ टाटा नगर स्टेशन से यात्री टिकट से करीब सात करोड़ रुपए की कमाई होती है। अगर सालाना आकलन करें तो टाटा नगर स्टेशन से करीब 500 करोड़ रुपए की कमाई होती है। Jharkhand को नशा मुक्त बनाने के लिए सरकार प्रतिबद्ध, चंपाई सोरेन। Jharkhand को नशा मुक्त प्रदेश बनाना है और इसमें हर किसी को अपनी सहभागिता निभानी होगी। सभी के प्रयासों से ही मादक और नशीले पदार्थ पर रोकथाम संभव है। इस संकल्प को Cm champai Soren ने बुधवार को Jharkhand मंत्रालय में आयोजित कार्यक्रम में नशा मुक्त Jharkhand बनाने के लिए जागरूकता रथ को हरी झंडी दिखाकर रवाना करते हुए दोहराया। उन्होंने कहा है कि नशे पर नियंत्रण से ही बेहतर समाज और राज्य बनेगा। इस अवसर पर सभी ने नशा मुक्त Jharkhand अभियान के तहत एकजुट होकर समाज को नशा से दूर रखने की शपथ ली है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि नशे पर नियंत्रण की दिशा में जागरूकता रथ को रवाना किया जाना एक महत्वपूर्ण पहल है। इससे नशे के दुष्प्रभाव के प्रति लोगों को जागरूक करने में मदद मिलेगी।
शिक्षक नियुक्ति मामला राज्य स्तर पर तैयार मेधा सूची कोर्ट में होगी प्रस्तुत। Jharkhand हाई कोर्ट की जस्टिस अनुभा रावत चौधरी की अदालत में राज्य में शिक्षक नियुक्ति से संबंधित मामले में सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने जेएसएससी को राज्य स्तर पर तैयार की गई मेरिट लिस्ट को शपथ पत्र के माध्यम से कोर्ट में प्रस्तुत करने का निर्देश दिया है। मामले की अगली सुनवाई एक अगस्त को होगी। सुनवाई के दौरान जेएसएससी की ओर से कहा गया है कि राज्य स्तर पर तैयार मेरिट लिस्ट को शपथ पत्र के माध्यम से कोर्ट में प्रस्तुत नहीं किया जा सकता। अगर कोर्ट इसका अवलोकन करना चाहती है तो आयोग की ओर से सीलबंद लिफाफे में मेरिट लिस्ट कोर्ट को दिया जा सकता है, लेकिन अदालत ने आयोग के आग्रह को अस्वीकार करते हुए शपथ पत्र के माध्यम से ही मेरिट लिस्ट कोर्ट में प्रस्तुत करने का निर्देश दिया है। इस संबंध में मीना कुमारी सहित 50 से अधिक याचिकाएं हाई कोर्ट में दाखिल की गई है। Jharkhand में तेज हवाओं से ठंडक, बारिश से मिली राहत। Jharkhand के रांची में बुधवार रात करीब आठ बजे तेज हवा और गरज के साथ हुई बारिश ने राजधानी वासियों को पिछले लंबे समय से पड़ रही प्रचंड गर्मी से राहत दिलाई है। शहर के कुछ हिस्सों में झमाझम तो कुछ जगहों पर हल्की बारिश हुई है। इसी बीच बादल भी खूब गरजे। रांची में 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चली तेज हवा के चलते शहर में कई स्थानों पर बड़े पेड़ भी धराशायी हो गए। हालांकि इससे कहीं भी जान माल के नुकसान की खबर नहीं है। बता दें, रांची मौसम विभाग के अनुसार Jharkhand में पिछले 24 घंटे के दौरान गिरिडीह, हजारीबाग, रांची, कोरमांझी, बोकारो और लोहरदगा आदि जिलों में तेज हवा के साथ हल्की बारिश हुई है। उधर बुधवार को लातेहार जिले में 23, खूंटी में 14 और बोकारो में 7.5 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। इसके अलावा देवघर और हजारीबाग जिले समेत रांची में तेज हवा के साथ हल्की छिटपुट बारिश दर्ज की गई है। रांची से मोबाइल चोर के सात सदस्य गिरफ्तार। रांची के रातू थाना की पुलिस ने एतवार बाजार से मोबाइल चोरी करने के आरोप में एक नाबालिग को पकड़ने के बाद पूरे गिरोह का खुलासा करते हुए सात लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। पांच आरोपितों को पुलिस ने जेल भेजा है, वहीं दो आरोपितों को बाल सुधार गृह भेजा गया। जेल जाने वाले आरोपितों का नाम लड्डू नोनिया, मिथुन नोनिया, जितेंद्र नोनिया, पुष्पा नोनिया और अर्जुन नोनिया है। पुलिस ने सभी आरोपितों के पास से चोरी किया हुआ उनासी मोबाइल बरामद किया गया है। एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा ने बताया कि रातू इलाके से एक नाबालिग को पकड़ा गया तो उसने बताया कि उसके साथ कमर में रहते हैं। वहीं पुलिस कमरे स्थित बिट्टू चौधरी के घर पहुंची और वहां छापेमारी की गई तो किराएदार के रूप में रहने वाले छह अन्य लोग भी पकड़े गए हैं। गुमला में चिटफंड कंपनी ने लोन का झांसा देकर सैकड़ों ग्रामीणों के साथ की ठगी। वित्तीय जागरूकता अभियान चलाने के बाद भी लोगों में जागरूकता नहीं आ पा रही है। यही कारण है कि चिटफंड कंपनियों लोगों से ठगी कर अपना मतलब साधने में सफल हो रहे हैं। बता दें, Jharkhand के गुमला शहर के सरना टोली स्थित एक मकान में पिछले कई माह से संचालित चिटफंड कंपनी एमएस माइक्रो फाइनेंस लिमिटेड के द्वारा ग्रामीण क्षेत्र के 200 से अधिक ग्रामीणों से लोन देने के नाम पर लाखों रुपए की ठगी कर चंपत हो जाने का मामला प्रकाश में आया है। चिटफंड कंपनी ने प्रत्येक व्यक्ति से तीन हज़ार पचास रुपये से लेकर पैंसठ हज़ार रुपये तक लोन देने का वादा किया था। वहीं दो से तीन दिनों से जब ठगी करने वाले मोबाइल नहीं उठाने लगे तो लोगों को शक हुआ। ठगी के शिकार हुए ग्रामीण एक दूसरे से बात कर मंगलवार को सरना टोली स्थित उस मकान में पहुंचे जहां चिटफंड कंपनी का ऑफिस चलता है। यहां पहुंचने पर कार्यालय बंद पाया गया। तब ग्रामीणों ने इसकी सूचना पहले थाना को देना मुमकिन समझा। एनआईए की गिरिडीह में रेड, नक्सलियों के चार ठिकानों पर छापेमारी। कोलकाता के पार्क स्ट्रीट थाना क्षेत्र में स्थित मिर्जा गालिब स्ट्रीट में गत शनिवार तड़के हुई गोलीबारी के मुख्य आरोपी मोहम्मद हफीमुद्दीन उर्फ सोना को कोलकाता पुलिस के एंटी राउडी स्क्वाड की टीम Jharkhand के गिरिडीह से गिरफ्तार कर लिया है। बुधवार सुबह उसके एक रिश्तेदार के ठिकाने से उसे गिरफ्तार किया गया। पुलिस के मुताबिक घटना के बाद वह पार्क स्ट्रीट में अपने इलाके से फरार होकर सड़क मार्ग से कोलकाता से भागकर पहले धनबाद, फिर गिरिडीह में अपने एक रिश्तेदार के यहाँ जाकर छिपा था। उसे गिरफ्तार करने के बाद बुधवार रात को गिरिडीह से कोलकाता लाया गया। यहाँ गुरुवार को उसे बैंकशॉल कोर्ट में पेश किया जाएगा। Amitabh Chaudhary Ranchi women's football league आज से। रांची में पहली बार गुरुवार से महिला फुटबॉल लीग शुरू होगी। छोटा नागपुर एथलेटिक्स एसोसिएशन के तत्वाधान में आयोजित स्वर्गीय अमिताभ चौधरी फुटबॉल लीग के उद्घाटन मुकाबले में स्टार वॉरियर्स कांके और जय जवान क्लब डिबडीह की टीमें आमने सामने होंगी। यह मुकाबला दोपहर ढाई बजे से खेला जाएगा। दिन का दूसरा मैच दोपहर साढ़े तीन बजे से एसबीसी जोरार नामकुम व डीएसएस अकादमी के बीच होगा। मैच से पहले आदिवासी ग्रुप रांची ढाक नगाड़ा व सहनाई से खिलाड़ियों व दर्शकों को लुभाएंगे। नागपुरी सिंगर बरखा बड़ाइक भी कार्यक्रम प्रस्तुत करेंगी। गर्मी को लेकर स्कूल सुबह सात से साढ़े ग्यारह बजे तक। राज्य के सभी सरकारी गैर सरकारी समेत सभी स्कूल अब सुबह सात बजे से दिन के साढ़े ग्यारह बजे तक संचालित किए जाएंगे। इस संबंध में स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की ओर से आदेश जारी कर दिया गया है। इसमें बताया गया है कि राज्य में गर्मी और उष्ण लहर की स्थिति को देखते हुए यह आदेश दिया गया। बता दें कि Jharkhand सरकार ने राज्य में भीषण गर्मी को लेकर केजी से बारहवीं तक की कक्षाएं पंद्रह जून तक बंद रखने का निर्णय लिया था। इससे पहले विभाग ने स्कूलों को पंद्रह जून तक सुबह सात से ग्यारह बजे तक संचालित करने का फैसला किया था। मादक पदार्थों की रोकथाम के लिए खूंटी में 26 जून तक विशेष अभियान। मादक पदार्थों के दुरुपयोग को समाप्त करने और इसको लेकर जागरूकता के लिए जिला प्रशासन द्वारा विशेष अभियान चलाया जाएगा। अभियान के तहत जिले में 18 जून से अंतर्राष्ट्रीय नशा निरोधक दिवस 26 जून तक जागरूकता अभियान चलाया जाएगा। उपायुक्त ने बताया है कि अभियान के 18 और 19 जून को क्विज और पोस्टर निर्माण प्रतियोगिता, 20 जून को निबंधन लेखन, 22 जून को प्रभात फेरी, स्लोगन लेखन, भाषण प्रतियोगिता और चित्रांकन। वहीं 24 जून को स्कूली बच्चों द्वारा साइकिल रैली और 25 जून को प्रार्थना सभा में जिला के पदाधिकारियों द्वारा बच्चों का उन्मुखीकरण और 26 जून को अंतर्राष्ट्रीय नशा निरोधक दिवस के अवसर पर ई शपथ और विद्यालय स्तर पर संपन्न प्रतियोगिता का पुरस्कार वितरण किया जाएगा। टैक्स डिफॉल्टर का होगा वन टाइम सेटलमेंट। Jharkhand सरकार ने मंत्रिपरिषद की बैठक में वाहनों के टैक्स डिफॉल्टर को वन टाइम सेटलमेंट के प्रस्ताव पर मुहर लगा दी है। अब राज्य के टैक्स डिफॉल्टर को वन टाइम सेटलमेंट का मौका दिया जाएगा। कैबिनेट सचिव वंदना दादेल ने बताया है कि अर्थदंड माफी की स्वीकृति दी गई है। राज्य में चार लाख तिरासी वाहन डिफॉल्टर हैं, इनका बाईस सौ चार करोड़ रुपए बकाया है। इनमें मूलधन सात सौ अड़सठ करोड़ और चौदह सौ अड़तीस करोड़ की पेनाल्टी है। अर्थदंड की राशि में वन टाइम सेटलमेंट के रूप में पचास प्रतिशत की छूट दी जाएगी, जबकि पूर्ण पथकर का पूरा भुगतान करना होगा। इससे टैक्स रेगुलाइज हो सकेगा। धन्यवाद।